Good morning student. So Diwali vacation के बाद हम ईवीएस फिर से कंटिन्यू करते हैं। सो ओपन करते हैं EVS text book chapter number 12 and name is work we do. तो चैप्टर नंबर 12 जो है वो पेज नंबर 8080 पर है और चैप्टर का नेम है वर्क वी डू, मतलब कि हम जो काम करते हैं तो सब काम तो करते हैं बट जो काम करते हैं उसको अलग-अलग नाम से बुलाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो आप सबको पढ़ाते हैं उसको टीचर बोलते हैं, फिर जो हमारे हेयर कट करके देते हैं उसको बार्बर बोलते हैं, फिर जो बीमार होते हैं उसका इलाज करके देते हैं या उसको मेडिसिन देते हैं तो उसको डॉक्टर बोलते हैं, फिर जो घर बना के देते हैं उसको लेबरर बोलते हैं, मतलब कि मजदूर बोलते हैं, जो कंस्ट्रक्शन मतलब कि इमारत बना के देते हैं। फिर जो हमारे घर पे कोई इम्पोर्टेंट लेटर आता है या फिर कोई चिट्ठी आती है तो ये सब जहाँ पे आता है तो उसको बोलते हैं पोस्ट ऑफिस। ऐसे बहुत सारे काम हैं जो सभी लोग करते हैं। तो चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं। तो आपको स्टार्टिंग में ही देखो यहाँ पे एक पिक्चर दिखाई दे रही है 80 पेज नंबर पे और सामने 81 पेज नंबर पे दो पिक्चर है। तो ये पिक्चर क्यों दी है? क्योंकि इसके अकॉर्डिंग एक स्टोरी है। सो स्टार्ट करते हैं और वन बाय वन हम देखते जाते हैं कि ये स्टोरी किसके बारे में है। So first, like other days, बाकी हर दिन की तरह Ramesh was going doing mason work. Ramesh जो है वो अपना मजदूरी का काम कर रहा है। मेसन वर्क मतलब कि जो बिल्डिंग बनाते हैं ना, उसमें बहुत सारे लोग लगते हैं जो घर बनाने में हेल्प करते हैं, कंस्ट्रक्शन करने में हेल्प करते हैं, तो वो सारे जो इंसान हैं उसको बोलते हैं mason work. He reach the tea stall after his breakfast. तो जो घर बनाने का काम करता है वो सुबह उठ के अपने काम पे जाने लगता है। तो काम पे जाने से पहले वो कहाँ जाता है? टी स्टॉल पहुँचता है। रिच मतलब होता है कि पहुँचना, तो वो पहले कहाँ पहुँचता है नाश्ता करने के बाद? Tea stall. तो पिक्चर में देखो टी स्टॉल दिख रहा है। टी स्टॉल मतलब कि चाय की दुकान। तो देखो यहाँ पे चाय की दुकान है कि नहीं? तो ये दो देखो यहाँ पे दो लोग बैठे हैं ना, तो इसमें से कौन है? रमेश है। तो रमेश हर रोज की तरह आज भी अपने घर से नाश्ता करके कहाँ पे पहुँचता है? टी स्टॉल पे, चाय की दुकान पे पहुँचता है। His brother Rajesh who had come from the village was also with him. तो आज रमेश के साथ उसका जो भाई है राजेश, वो गांव से आया है, वो भी उसके साथ जाता है। तो इसमें से एक रमेश है और एक उसका भाई राजेश है। तो दोनों चाय की दुकान पे पहुंचते हैं। The worker at the tea stall gave him a cup of tea and said, And said here is today's newspaper. तो देखो यहाँ पे टी स्टॉल पे दो लोग काम कर रहे हैं। एक जो है वो टी बना रहा है, मतलब कि चाय बना रहा है, और दूसरा जो है वो सब जो भी उसकी दुकान पे आते हैं उसको चाय देता है। तो उसमें से एक जो है वो वहाँ पे काम करने वाला जो वर्कर है वो राजेश और रमेश को चाय का कप देता है, टी का कप ऑफ टी देता है और बोलता है कि ये लो आज का न्यूज़पेपर। देखो उसके हाथ में न्यूज़पेपर दिख रहा है ना, तो वो बोलता है कि ये लो आज का newspaper. How will you spend your whole day sitting here, don't you get bored, ask Rajesh. तो जो रमेश का भाई है, गांव से आया है, वो रमेश को बोलता है कि आपका पूरा दिन यहाँ पे बैठे बैठे कैसे बीत जाता है, आपको कंटाला नहीं आता, बोर मतलब कि आपको आलस नहीं आती है यहाँ पे बैठ के और अपने काम पे जाते जाते। सो रमेश बोलता है no I will do my work and look. तो वो बोलता है अरे नहीं, मैं अपना काम करता हूँ और देखो। Look around how many are doing different work said Ramesh. तो रमेश बोलता है कि नहीं, मुझे कंटाला नहीं आता है, मैं भी अपना काम करता हूँ और मेरे आजू बाजू में भी देखो बहुत सारे लोग हैं वो अपना अपना अलग अलग काम कर रहे हैं। सो, देखो यहाँ पे बहुत सारे इंसान दिखाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं ना, बट सभी का काम सेम है नहीं है। तो यहाँ पे देखो कोई एक लेडी है जो रोड क्लीन कर रही है, कोई लेडी है जो ये पोस्ट ऑफिस के अंदर जा रही है, यहाँ पे जो लेडी है वो फ्लावर के साथ बैठी है, यहाँ पे कुछ लोग घर बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, मतलब बिल्डिंग बना रहे हैं। फिर यहाँ पे एक मैन है जो वेजिटेबल्स या फ्रूट्स बेच रहा है। यहाँ पे भी बस के तरफ स्टूडेंट्स दौड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे भी जो ट्रक वाले ड्राइवर है, फिर ये लेडी है वो कार्ट के साथ कुछ सामान लेके जा रही है। ऐसा सिंबल कहाँ पे होता है? हॉस्पिटल में होता है ना। तो ये बिल्डिंग कौन सी होगी? हॉस्पिटल होगी ना। तो हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टर और डॉक्टर जा रहे हैं, है कि नहीं। फिर यहाँ पे स्कूल है तो स्कूल में भी चिल्ड्रन जा रहे हैं। तो सभी लोग अपना अपना अलग अलग काम कर रहे हैं। तो वन बाय वन उसके बारे में देखते हैं। One does not realise how the how the time flies. और हमें पता ही नहीं चलता कि हमारा टाइम, एक को भी पता नहीं चलता है कि हमारा टाइम काम में ही कैसे बीत जाता है। फ्लाइज मतलब कि कैसे उड़ जाता है या तो बीत जाता है। Look at that group of children. वहाँ पे बच्चों का एक ग्रुप देखो।
तो देखो यहाँ पे दो बच्चे हैं ना, फिर यहाँ से भी कोई दौड़ते हुए आ रहे हैं। तो ये बच्चों का ग्रुप देखो। They are late, sorry, as usual they are late for school. तो वो हर रोज़ की तरह आज भी स्कूल के लिए लेट हो गए हैं। तो ये बच्चों का ग्रुप देखो, वो भी स्कूल के लिए क्या हुआ है, लेट हो गया है। तो लेट क्यों होता है? शायद उसको रेडी होने में टाइम लग गया होगा, या फिर कोई बुक्स नहीं मिल रही होगी जो उसको लेके जानी होगी, तो इसकी वजह से ये सारे बच्चे जो है वो स्कूल जाने के लिए लेट हो गए हैं। एवरीवन is running, सब क्या कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं। दौड़ रहे हैं कि नहीं बस के लिए। The teacher is also late today. और आज तो देखो स्टूडेंट के साथ कौन लेट हुआ है, टीचर भी लेट हुए हैं। तो देखते हैं कि टीचर क्यों लेट हुए हैं। तो देखो यहाँ पे ये टीचर है ना, वो लेट हुए हैं। Oh it seems her sandal has broken. तो टीचर लेट क्यों हुए हैं? क्योंकि उसने जो सैंडल पहने हैं वो सैंडल शायद ब्रोकन मतलब कि टूट गई है। तो देखो वो अपनी सैंडल चेक कर रही है, कर रही है कि नहीं। तो टीचर की सैंडल टूट गई है तो वो लेट हो गई है। She she is going to Jaggu भाई। तो वो किसके पास जा रही है? जग्गू भाई के पास। तो जग्गू भाई कहाँ है देखते हैं अभी। टू गेट it repaired. तो देखो स्कूल बिल्डिंग तो ये साइड है, तो टीचर तो सामने की साइड जा रही है। तो देखो ये जो वाइट कलर के कपड़े में है ये कौन है? जग्गू भाई है। तो टीचर किसकी तरफ जा रही है? जग्गू भाई के पास जा रही है। क्यों जा रही है? ताकि उसकी जो सैंडल टूट गई है वो उसको फिर से रिपेयर करवा सके, ठीक करवा सके। It's good for him, he will get some money early in the morning. तो जग्गू भाई को भी अच्छा हो जाएगा कि उसके पास उसका कोई चप्पल जिसका टूट गया है या कुछ हो गया है तो वो ठीक करवाने आता है, तो जग्गू भाई को भी सुबह सुबह कुछ पैसे मिल जाएंगे। Now next page. Champa is sitting there with her basket full of flowers. तो वहाँ पे एक चंपा नाम की लेडी है जो अपने वो बैठी है, तो किसके साथ बैठी है? एक बास्केट है, बास्केट के अंदर पूरी बास्केट किससे भरी हुई है? फ्लावर्स से भरी हुई है। तो चंपा देखो यहाँ पे, यहाँ पे बास्केट है ना पूरी फ्लावर से भरी हुई। तो ये लेडी का नाम क्या है? चंपा, जो टी स्टॉल के पास बहुत सारे फ्लावर्स लेके बैठी है। The lady working in the post office buys flowers from her every day. तो चंपा जो फूल बेच रही है उसके पास से एक लेडी जो है, एक औरत है जो पोस्ट ऑफिस के अंदर काम करती है, वो हर रोज़ चंपा के पास से फ्लावर्स खरीदती है। बाइज मतलब होता है खरीदना। तो देखो ये चंपा है, वो फ्लावर बेच रही है और ये पोस्ट ऑफिस है। तो ये लेडी जो है वो किस में काम करती है? पोस्ट ऑफिस में काम करती है और वो हर रोज़ चंपा के पास से फूल खरीदती है। देखो उसने अपने हेयर में फ्लावर्स डाले हैं, डाले हैं कि नहीं? तो वो हर रोज़ चंपा के पास से फूल खरीद के अपने हेयर में डालती है। Now next. <clears throat> The construction work has started again. The truck is bringing materials. The workers will again be busy for the whole day. तो कंस्ट्रक्शन का किसको बोलते हैं? जहाँ पे कोई बिल्डिंग बन रही है या किसी का घर बन रहा है तो उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्शन, मतलब कि उसको बनाना। तो बिल्डिंग बनाने का काम फिर से स्टार्ट हो गया है। तो देखो यहाँ पे बिल्डिंग बनाना फिर से स्टार्ट कर दिया है कि नहीं, तो इसको बोलते हैं कंस्ट्रक्शन, मतलब कि बनाना building. The truck is bringing material. तो देखो यहाँ पे रोड पे एक ट्रक है जो सामान लेके आ रहा है। तो ये ट्रक बिल्डिंग का जो सामान है वो यहाँ पे लेके आ रहा है। The workers will again be busy for the whole day. तो घर बनाने के लिए जो वर्कर्स चाहिए, जो मजदूर चाहिए, वो हर रोज़ की तरह फिर से पूरा दिन काम में लग गए हैं और बिल्डिंग बनाने में बिजी हो गए हैं। Look there, the doctor and the nurse are entering the hospital together. तो देखो फिर दूसरे पेज पे जो पिक्चर है हॉस्पिटल की, तो हॉस्पिटल में डॉक्टर और नर्स दोनों ही एक साथ हॉस्पिटल पहुँचे हैं और हॉस्पिटल के अंदर जा रहे हैं। See Raiji with his fruit fruit cart. तो this days he also bring Mamta with him. Mamta runs around, deliver fruit and collect money. तो फ्रूट कार्ट मतलब कि फ्रूट बेचने के लिए जो लारी होती है फोर व्हील वाली, तो उसको बोलते हैं फ्रूट कार्ट। तो देखो ये इसका नाम क्या है, राइजी है। तो ये राइजी जो है वो फिर से अपनी फ्रूट बेचने की कार्ट लेके निकल चुके हैं और अभी तो वो कुछ दिनों से अपने साथ उसकी जो बेटी है ममता उसको भी साथ लेके आते हैं। और ममता क्या करती है, आजू बाजू में जो कोई बोलता है उसको फ्रूट देकर आती है और वो जो पैसे देते हैं वो पैसे अपने पापा को देती है, ऐसे अपने पापा की हेल्प करती है। Nanu the barber has laid out his shop but whom will he shave. तो एक नन्नू नाम का बॉय है वो बार्बर का काम करता है। बार्बर मतलब कि जो हमारे हेयर कट करके देता है। बॉयज़ जो है वो शॉप में हेयर कट करवाने जाते हैं कि नहीं, तो वो शॉप में जो काम करते हैं उसको बोलते हैं बार्बर। जो दाढ़ी बना के देते हैं, हेयर कट करके देते हैं, तो उसको बोलते हैं बार्बर, जिसने अपनी शॉप बाहर ही बाहर ही लगा दी है। और उसके पास कौन शेव करवाने जाता होगा, शेव मतलब कि दाढ़ी करवाने जाते हैं उसको शेव बोलते हैं। तो देखो ये नन्नू है, इसने बार्बर की दुकान एक ट्री के नीचे ही खोल दी है। वहाँ पे कोई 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 हेयर कट करवाने आते हैं, फिर कोई कोई शेव करवाने आते हैं, तो सभी लोग नन्नू के पास आते हैं।
Right in the middle of the crossing stand Iqbal Singh, तो एकदम मिडल में इकबाल सिंह खड़े हैं। तो एकदम मिडल मतलब कि सबका मिडल। तो देखो यहाँ पे मिडल में ये जो है वो है इकबाल सिंह। तो मिडल में एकदम इकबाल सिंह खड़े हैं। Throughout the day he blow his whistle and keeps shouting, और पूरा दिन वो रोड पे खड़े रह के चिल्लाते रहते हैं और सीटी बजाते रहते हैं। तो देखते हैं कि वो चिल्लाते क्यों है और सीटी क्यों बजाते हैं। Move your vehicle from here, we they hey have you not hear me, take the cart away. तो वो क्या कर रहे हैं, ट्रैफिक पुलिस है। इकबाल सिंह जो है वो ट्रैफिक पुलिस है, वो ट्रैफिक में काम करते हैं। मतलब कि रोड पे जब ट्रैफिक जमा होता है तो विसल बजाते हैं ना पुलिस, तो विसल बजाते हैं और चिल्लाते हैं कि आप अपना व्हीकल यहाँ से दूर पार्क करिए या फिर यहाँ से आपका व्हीकल यहाँ पे हटाइए। तो वैसे वो हर रोज़ सीटी बजाते और चिल्लाते रहते हैं कि आप अपना व्हीकल यहाँ से दूर लेके जाइए, आप अपना कार्ट जो है मतलब कि ऐसी लारी जो है वो यहाँ से दूर पार्क करिए, वैसे हर रोज़ चिल्लाते रहते हैं। Saying this Ramesh put down his empty cup and walk to a nearby shop. तो ऐसे ही रमेश उसके भाई को बताता है कि सभी लोग अलग-अलग काम करते हैं, कौन क्या काम करता है, कैसे काम करता है। तो ऐसे ही रमेश अपनी चाय ख़त्म करता है और अपने काम की तरफ आगे बढ़ता है। सो, यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन है बट अभी तो हमें ये करना नहीं है। तो देख लेते हैं कि इसमें है क्या, करना नहीं है बट सिर्फ देख लेना। How do people sell their things at cross road और वीकली मार्केट do the act. तो इसमें ऐसा पूछा है कि हम रोड पे देखते हैं बहुत सारे लोग कुछ ना कुछ सामान बेचते हैं, बेचते हैं कि नहीं, या फिर मार्केट में सामान बेचते हैं तो वो कैसे बेचते हैं, उसका हमें एक एक्ट रेडी करना है। एक्ट मतलब कि ड्रामा रेडी करना है और परफॉर्म करना है, बट अभी कुछ नहीं करना है। ओके, सो क्वेश्चन है, देखते हैं। Look carefully at the picture and write what work is being done by different people. तो हमें दोनों पिक्चर देखनी है। पिक्चर में सभी लोग अलग-अलग काम कर रहे हैं, तो कौन क्या काम कर रहा है वो हमें लिखना है। तो यहाँ पे देखो एट बॉक्स दिए हैं, बट हमें सेंटेंस वाइज लिखना है, तो हम वन बाय वन कंटिन्यू ही करेंगे। ओके, सो फर्स्ट लिखते हैं, तो पिक्चर देखते जाते हैं, तो वन बाय वन देखते हैं कहाँ से स्टार्ट करें। यहाँ से पोस्ट ऑफिस से स्टार्ट करें। तो पोस्ट ऑफिस में कौन जा रही है, एक ये लेडी जा रही है कि नहीं, तो लेडी कहाँ पे जा रही है, पोस्ट ऑफिस में जा रही है। सो लिखेंगे a woman going toward post office. एक लेडी जो है वो पोस्ट ऑफिस की तरफ जा रही है। Okay, now second. So second उसकी बाजू में है चाय की दुकान, टी स्टॉल है। तो वहाँ पे एक इंसान जो है वो चाय बेच रहा है। तो बेचना होता है उसको सेलिंग बोलते हैं। सेलिंग मतलब कि बेचना। तो एक इंसान चाय बेच रहा है, सो लिखेंगे नंबर टू, अ इंसान है इसलिए मैन। क्या बेच रहा है? तो बेचने के लिए सेलिंग। अब क्या बेच रहा है? टी। तो टी को बोलते हैं चाय, या तो चाय को टी। कहाँ पे बेच रहा है? तो टी स्टॉल पे। तो एट टी स्टॉल, एक इंसान चाय की दुकान पे चाय बेच रहा है। Now number three. तो तीसरा, अभी यहाँ पे कुछ बच्चे भाग रहे हैं। तो ये जो चार फोर चिल्ड्रन है, वन टू थ्री फोर, अपनी स्कूल जाने के लिए वो भाग रहे हैं। तो लिखेंगे कितने चिल्ड्रन हैं? Four. So four children running, किसकी ओर भाग रहे हैं? स्कूल की ओर। So towards school. Four children अपने स्कूल की ओर भाग रहे हैं। Now sentence number four. So one by one ही लिखते हैं। ओके, सो यहाँ पे चिल्ड्रन भाग रहे, उसकी बाजू में बिल्डिंग है हॉस्पिटल। तो हॉस्पिटल के अंदर कौन कौन एंटर हो रहा है? डॉक्टर और नर्स। सो लिखेंगे और doctor going toward the hospital. Doctor hospital की ओर जा रहे हैं। Now six. So school का लिख लिया, हॉस्पिटल का लिख लिया, टी स्टॉल लिख लिया, पोस्ट ऑफिस लिख लिया। फिर ये लेडी तो रह गई जो फूल बेच रही है। सो इसके लिए लिखेंगे, सॉरी यहाँ पे नंबर फाइव आएगा ना, और लेडी, सॉरी L A D Y lady selling flowers. तो एक लेडी जो है वो फूल बेच रही है। सिक्स। सो फ्लावर्स बेच रही है वो भी लिख लिया। फिर अब कौन रह गया? सो यहाँ पे ये फ्रूट बेचने वाले, फ्रूट बेचने वाला जो इंसान है वो रह गया ना। सो जो फ्रूट बेचते हैं या वेजिटेबल्स बेचते हैं तो उसको बोलते हैं वेंडर, मतलब कि फेरिया बोलते हैं। सो लिखेंगे अ वेंडर सेलिंग, तो वो क्या बेच रहा है? Watermelon. So a vendor selling watermelon, मतलब कि वो तरबूज बेच रहा है। Now seven. सो यहाँ पे कुछ लोग बिल्डिंग बना रहे हैं, तो बिल्डिंग बना रहे हैं तो कितने लोग बिल्डिंग बनाने में हेल्प कर रहे हैं? वन टू थ्री फोर। तो इसके लिए भी लिखेंगे four people working on construction working four people working on construction of building. चार लोग जो है वो बिल्डिंग का काम चल रहा है उस, उसमें मदद कर रहे हैं या काम कर रहे हैं। Okay, now question two, what kind of work do people in your neighbourhood do? Name any five, what are this workers called? तो इसका मतलब ये है कि हमारे घर के आसपास भी बहुत सारे काम की शॉप होगी, वहाँ पे बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे, तो वहाँ पे जो काम करते हैं वो लोगों को क्या बोलते हैं और वो काम क्या करते हैं वो हमें लिखना है। ओके, तो एक एग्जाम्पल दिया है, तो वर्क मतलब कि उसका काम क्या है।
So repair cars and scooters जो कार होती है, फिर स्कूटर होते हैं, गाड़ियाँ होती है, उसको रिपेयर करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं? So what they are called तो उसको क्या बोलते हैं? मैकेनिक मतलब कि मैकेनिक बोलते हैं, जो हमारी गाड़ियाँ और कार रिपेयर करके देता है, जो गैरेज होता है ना, उसमें काम करने वाले लोग हैं, उसको हम बोलते हैं मैकेनिक जो सभी तरह की व्हीकल्स रिपेयर करके देते हैं। सो, ऐसे ही हमें वन बाय वन दूसरे नेम भी लिखने हैं। सो, स्टार्ट करते हैं। सो वन तो ऑलरेडी दिया हुआ है। नंबर टू से स्टार्ट करते हैं। तो हमारी हमें जो पढ़ाते हैं हमें सिखाते हैं तो उसको हम टीचर बोलते हैं। तो वो हमें पढ़ाते हैं। सो लिखेंगे एजुकेट स्टूडेंट्स जो बच्चों को पढ़ाते हैं उसको क्या बोलते हैं? टीचर। नेक्स्ट तो फिर जो दूध बेचते हैं उसको हम मिल्क मैन बोलते हैं। सो सेलिंग मिल्क जो दूध बेचते हैं उसको हम बोलेंगे मिल्क मैन। हमने व्हीकल पे मिल्क मैन देखे हैं ना, जो अपने व्हीकल पे कैन लेके आते हैं और घर घर पे मिल्क पहुंचाते हैं तो दूध बेचते हैं तो उसको बोलते हैं मिल्क मैन। ओके, फिर हमें अगर हमारे घर पे कुछ सामान ख़त्म हो गया है तो हम हमारे मम्मी या पापा के साथ वो सामान लेने शॉप पे जाते हैं तो वो जो सामान बेचते हैं और अपनी शॉप चलाते हैं तो उसको बोलते हैं shopkeeper. So runs a shop जो अपनी दुकान चलाते हैं उसको बोलते हैं दुकानदार, मतलब कि शॉप कीपर। फिर जो हमारे कपड़े स्टिच करके देते हैं, मतलब कि आपके पापा जो कपड़े पहनते हैं या फिर आपके ग्रैंड पेरेंट्स जो कपड़े पहनते हैं तो वो कपड़े हमें स्टिच करवाने पड़ते हैं, उसको सिलवाने पड़ते हैं, तो उस जो कपड़े सिलते हैं उसको हम बोलते हैं टेलर। सो लिखेंगे स्टिच the cloth material. जो कपड़े का मटेरियल होता है उसको जो सिल के देते हैं उसको बोलते हैं टेलर, मतलब कि दर्जी। फिर अगर कोई बीमार है तो उसको देखता है या फिर उसकी देखभाल करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? डॉक्टर बोलते हैं कि नहीं? सो सीज एंड क्योर। फिर जो बीमार है उसको हम क्या बोलते हैं? पेशेंट बोलते हैं ना। So cure the पेशेंट्स, तो जो बीमार दर्दी है उसको देखते हैं, उसका ध्यान रखते हैं, तो उसको बोलते हैं डॉक्टर। ओके, ऐसे तो बहुत सारे हैं। फिर जो हमारे घर पे जो वॉल है उसको कलर करके देते हैं, पेंट करके देते हैं, उसको पेंटर बोलते हैं। फिर जो हमारी बस है जिसमें हम स्कूल जाते हैं या फिर एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, तो बस चलाने वाले को बस ड्राइवर बोलते हैं, ट्रक ड्राइवर बोलते हैं। फिर जो फ्रूट्स बेचते हैं या वेजिटेबल्स बेचते हैं उसको वेंडर्स बोलते हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अलग-अलग काम करते हैं। Okay, now question three. In the picture on the first page of this lesson some buildings have been shown. तो पिक्चर में, सॉरी, जो स्टार्टिंग है लेसन का, वहाँ पे आपको पिक्चर दिखाई दे रही है जिसमें बहुत सारी बिल्डिंग्स नज़र आ रही है, तो उसको आपको देखना है। In the list below put a red circle on the names of this building. तो पिक्चर में जो जो बिल्डिंग दिखाई दे रही है, तो वो बिल्डिंग का नाम अगर यहाँ पे लिस्ट में है तो उस पर आपको रेड कलर करना है। रेड कलर कहाँ करना है? ये जो सर्कल दिया है ना पिक्चर में, जो बिल्डिंग है अगर उसका नाम यहाँ पे लिखा है तो उसमें रेड कलर फिल करना है। Also put a green circle on the names of those buildings that are in your surrounding. और ग्रीन कलर वो सर्कल में करना है जो बिल्डिंग आपके घर के आसपास पे है या आजू बाजू में है। ओके, मैं समझा देती हूँ, मैं कलर आपको खुद करना है। ओके, सो पोस्ट ऑफिस, तो ऑब्वियसली पोस्ट ऑफिस तो फर्स्ट स्टार्टिंग में ही है, तो इसमें कौन सा कलर करेंगे? रेड। तो अगर रेड करना है तो मैं आर लिख देती हूँ, रेड के लिए आर और ग्रीन के लिए जी। तो मैं जिसमें आर लिखूँ वहाँ पे आपको रेड कलर फिल करना है और जिसमें जी लिखूँ वहाँ पे ग्रीन, तो आपको भी आंसर मिल जाएगा। Okay, so post office picture में है, सो कौन सा कलर फिल करोगे? रेड। हॉस्पिटल, हाँ हॉस्पिटल भी आया है, तो इसमें भी कौन सा आएगा? रेड। टेम्पल तो नहीं, ये पिक्चर में टेम्पल तो कहीं नहीं दिया है। टेम्पल मतलब क्या होता है? मंदिर होता है ना जिसमें भगवान होते हैं। सो मंदिर मोस्टली सबके घर के आसपास तो होगा ही, तो क्या करोगे? Green colour. Telephone booth, ये जगह तो अभी बहुत कम दिखाई देती है जहाँ पे लोग फ़ोन करने जाते हैं, बट अभी तो सबके पास अपना पर्सनल मोबाइल होता है, तो ये टेलीफोन बूथ तो कहीं पे भी दिखाई ही नहीं देता है। स्कूल, स्कूल पिक्चर में है है ना यहाँ पे? सो रेड। कॉलेज कॉलेज मतलब कि ट्वेल्थ standard के बाद जो स्टूडेंट्स है वो हायर एजुकेशन के लिए दूसरी बिल्डिंग में स्टडी करने जाते हैं, उसको बोलते हैं कॉलेज। तो कॉलेज यहाँ पे नहीं है और आपके घर के आसपास है या नहीं ये भी नहीं पता है। तो कॉलेज है तो कर देना ग्रीन, नहीं है तो ऐसे ही रहने देना। गवर्नमेंट ऑफिस, गवर्नमेंट ऑफिस मतलब कि जहाँ पे हमारा कुछ ज़रूरी काम होता है, जोन ऑफिस बोलते हैं। सो गवर्नमेंट ऑफिस है तो ग्रीन करना, नहीं है तो रहने देना। चर्च, तो चर्च तो है ही नहीं, सो ऐसे ही रहने देना। Multi store building, multi store building मतलब तीन से फोर से फोर फ्लोर से ज़्यादा फ्लोर वाली बिल्डिंग, हाई जो टॉल बिल्डिंग होती है। तो अगर ऐसी बिल्डिंग है ऊंची बिल्डिंग तो कर देना ग्रीन, नहीं है तो रहने देना। धर्मशाला, धर्मशाला मतलब मंदिर जाते हैं, दूर दूर से लोग जो आते हैं वो वहाँ पे रहना चाहते हैं तो उसके लिए धर्मशाला होती है, तो धर्मशाला भी नहीं है तो रहने देना। होटल, हाँ होटल तो घर के आसपास होती ही होती है। बस स्टैंड, हाँ मेरे घर के आसपास तो B R T S bus stand है तो ग्रीन करना है, नहीं है तो रहने देना। बस स्टैंड मतलब कि जहाँ पे बस रुकती है ना थोड़ी टाइम के लिए, जिसमें पैसेंजर बैठते हैं वो निकलते हैं, तो उसको बोलते हैं bus stand. Cinema hall, cinema hall मतलब जिसमें हम मूवी देखने जाते हैं, तो सिनेमा हॉल तो नहीं है। पुलिस स्टेशन, हाँ मेरे घर के आसपास पुलिस स्टेशन है, सबके घर के आसपास कहीं ना कहीं तो पुलिस स्टेशन होगा ही। बैंक भी है तो ग्रीन। पेट्रोल पंप, हाँ पेट्रोल पंप भी है जहाँ व्हीकल में पेट्रोल डलवाने जाते हैं। शॉप, हाँ सभी के घर के आसपास शॉप मतलब कि दुकान तो होगी ही होगी। गुरुद्वारा नहीं है। मॉस्क्यू मतलब कि मस्जिद भी नहीं है। रेलवे स्टेशन नहीं, रेलवे स्टेशन भी घर के नज़दीक में नहीं है, जहाँ पे ट्रेन चलती है वो भी नहीं है। कोर्ट, कोर्ट मतलब कि जहाँ पे केस चलता है तो कोर्ट भी नहीं है। तो अगर आपके घर के आसपास जो मैंने खाली छोड़े हैं अगर वो जगह है तो आपको ग्रीन करना है, नहीं है तो रहने देना। Okay, now next question four, write the names of any five buildings and the work done in them. तो हमें कुछ ऐसी बिल्डिंग के नाम लिखने हैं जिसके अंदर अलग-अलग काम होता है। तो हमें एक एग्जाम्पल दिया है, name of the building, building का नाम तो है हॉस्पिटल। हॉस्पिटल में क्या होता है तो ट्रीटमेंट ऑफ पेशेंट, जो बीमार दर्दी है उसकी ट्रीटमेंट होती है। वैक्सीनेशन ऑफ चिल्ड्रन, जो बच्चे हैं उसको दवाई देने का काम होता है। तो वैसे ही दूसरी बिल्डिंग्स भी होती है जिसके बारे में लिखना है। सो सेकेंड लिखेंगे स्कूल। तो स्कूल में क्या होता है, बच्चों को पढ़ाना होता है, तो लिखेंगे Educate the educate the student, student को पढ़ाना होता है। थर्ड, तो सबसे इजी होटल। हाँ, तो होटल में हम क्यों जाते हैं? खाना खाने के लिए जाते हैं। तो होटल हमें क्या प्रोवाइड करती है? फूड प्रोवाइड करती है। तो लिखेंगे प्रोवाइड the food. अगर घर के आसपास होटल में जाते हैं तो खाना खाने जाते हैं। कोई दूसरे सिटी में हम घूमने जाते हैं या फिर कुछ काम के लिए जाते हैं तो वो होटल में हमें रूम भी मिलता है ना रहने के लिए, तो कोई कोई हमें फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है और कहीं कहीं हमें खाना भी प्रोवाइड होता है। ओके, now next तो लिखते हैं बैंक। बैंक क्यों जाते हैं? जो पैसे है उसको अकाउंट में डालना है या उस अकाउंट में से बाहर निकलना है, तो उसके लिए हम कहाँ जाते हैं? बैंक जाते हैं ना। हम तो नहीं, बट हमारे पेरेंट्स जाते हैं। सो लिखेंगे विथड्रॉ, विथड्रॉ मतलब निकालना, ओके, एंड डिपॉजिट, डिपॉजिट मतलब डालना, अकाउंट जो है उसके अंदर पैसे डालना। So withdraw and deposit of money, पैसे को अकाउंट के अंदर डालना या तो अकाउंट में से निकालना। तो यहाँ पे इतनी ही स्पेस है तो अभी इतनी ही बिल्डिंग के नाम लिखे हैं। और भी बहुत सारी होती है, पोस्ट ऑफिस है तो हमारे घर के लिए जो लेटर आते हैं, फिर वहाँ से वो लेटर हमारे घर तक कौन लेके आते, कौन कहाँ कौन सी बिल्डिंग से आते हैं? पोस्ट ऑफिस से आते हैं। तो अलग-अलग बिल्डिंग के नाम है, बट अभी इतने ही रखते हैं। Now next, in the picture you saw many people work together to build a new building. तो हमने पिक्चर में देखा कि बहुत सारे लोग हैं जो एक बिल्डिंग बनाने में, नई इमारत बनाने में हेल्प कर रहे हैं ताकि बिल्डिंग जल्दी से जल्दी बन जाए। School is also one such place where many people work. तो स्कूल भी एक ऐसी ही जगह है जहाँ पे बहुत सारे लोग काम करते हैं। Write what work is done in the school. तो स्कूल में अलग-अलग लोग क्या-क्या काम करते हैं वो लिखना है। तो फर्स्ट, फर्स्ट तो स्टूडेंट्स ही यहाँ होंगे। सो स्टूडेंट्स क्या करते हैं? पढ़ाई करते हैं। सो लिखेंगे स्टूडेंट्स स्टडी। स्टूडेंट जो है वो पढ़ते हैं, तो उसको पढ़ाता कौन है? टीचर। तो टीचर क्या करते हैं?
Teachers teach. Teacher जो है वो स्टूडेंट को पढ़ाते हैं। फिर जो हमारी स्कूल बिल्डिंग है उसको क्लीन रखना पड़ता है। अगर गलती से किसी ने पानी गिराया है, वॉशरूम है, ये सब भी साफ़ रखना पड़ता है कि नहीं? तो ये सबको साफ़ रखने के लिए स्टाफ होता है, मासी होते हैं, फिर अंकल होते हैं जो वॉशरूम साफ़ करने आते हैं, फिर हर रोज़ पोता लगाने के लिए मासी होते हैं। तो इसको बोलते हैं क्लीनिंग स्टाफ। वो क्या करता है, पूरी स्कूल बिल्डिंग को क्लीन रखता है। सो लिखेंगे cleaning staff maintain the cleanliness of the school building. जो स्कूल का क्लीनिंग स्टाफ है वो पूरी स्कूल बिल्डिंग को क्लीन रखने का काम करता है। तो स्टूडेंट पढ़ते हैं, टीचर उसको पढ़ाते हैं और क्लीनिंग स्टाफ जो है, मासी वगैरह, वो स्कूल बिल्डिंग को साफ रखते हैं। ये सभी लोग स्कूल के अंदर काम करते हैं। तो ये सब तो आपने देखा ही होगा। Now next, are there any children in the picture who are not going to school? Picture में आपको कोई ऐसे बच्चे दिखाई दिए जो स्कूल नहीं जा रहे हैं? तो हाँ भाई, देखो यहाँ पे ये एक बच्चा है जो स्कूल नहीं जा रहा है। यहाँ पे भी कुछ चिल्ड्रन है वो स्कूल नहीं जा रहे हैं। ये ममता जो है वो भी स्कूल नहीं जा रही है। तो ऐसा क्यों होगा? ताकि उसको कुछ ना कुछ ऐसी कंडीशन होगी या उसको उसकी फैमिली की हेल्प करनी है, इसी वजह से वो स्कूल नहीं जा पा रहे होंगे। तो वो क्या काम कर रहे हैं, what are they doing, तो वो क्या काम कर रहे हैं वो हमें लिखना है। सो, पहले तो क्वेश्चन का आंसर कि हाँ भाई कुछ बच्चे हैं जो स्कूल नहीं जा रहे हैं, तो उसके लिए लिखेंगे यस, हाँ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं। तो वो क्या काम कर रहे हैं, तो उसमें से एक बच्चा जो है वो देखो यहाँ पे चाय देने का काम कर रहा है, जो भी उसकी दुकान पे चाय पीने आता है। तो लिखेंगे one of them is serving tea at the tea stall. चाय की दुकान पे जो चाय पीने आते हैं उसको एक बच्चा चाय देता है। सर्विंग मतलब कि देना, उसको पिरोसना, परोसना। फिर कुछ बच्चे हैं जो ट्री के नीचे खेल रहे हैं, देखो तो लिखेंगे सेकेंड एरो करके some other children are playing under the tree. तो कुछ बच्चे जो झाड़ के नीचे खेल रहे हैं। हाँ, कुछ बच्चे स्कूल तो नहीं जा रहे, तो उसमें से एक बच्चा जो चाय की दुकान पे चाय पीने आते हैं उसको चाय बेचता है और दूसरे बच्चे जो है वो झाड़ के नीचे खेल रहे हैं। ओके, सो आज के लिए हम ये चैप्टर 84 पेज नंबर पर ही स्टॉप करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम पेज नंबर 85 से कंटिन्यू करेंगे। सो आज का आपका होमवर्क है कि ये जो एक्सरसाइज करवाई है वो आपको आपकी टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करनी है। Okay, thank you.